Hello friends, make money trading academy में आप सबका स्वागत है। Friends, आज हम बात करने वाले हैं जिस टॉपिक के बारे में, वो है Ascending Triangle. तो दोस्तों आज हम समझेंगे कि Ascending Triangle कैसे बनता है और इसे हम ट्रेड कैसे करते हैं, ठीक है। क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ट्रेड जब बनता है तो Ascending Triangle हम लोग कई बार होता है कि आइडेंटिफाई नहीं करते हैं, नहीं कर पाते हैं। तो आज हम लोग बात करेंगे कि Ascending Triangle कब चार्ट पे बन रहा है, उसे आइडेंटिफाई कैसे करना है और ये क्यों बनता है, कैसे बनता है और जब ये बनता है तो उसे ट्रेड कैसे करते हैं, उन सब चीज़ों के बारे में हम लोग डिटेल में एक एक करके बात करेंगे, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले तो मैं बात मैं कहूँगा दोस्तों कि जो इस वीडियो में नए आ रहे हैं, प्लीज़ आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। इससे क्या है, मेरा मोटिवेशन बना रहेगा और ऐसी वीडियोज़ मैं लगातार डालता रहूँगा ताकि आप लोगों के नॉलेज में भी कुछ वैल्यूज़ मैं ऐड कर पाऊँ, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों देखिए, Ascending Triangle, Ascending Triangle आप समझ पा रहे हैं, अगर आप लोगों ने मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा डिसेंडिंग नंबर, असेंडिंग नंबर, तो आप लोगों को क्लियर होगा, अभी चीज़ें ज़्यादा समझानी नहीं पड़ेंगी मुझे। असेंडिंग नंबर क्या होता है, one two three four five six, मतलब जो बढ़ते हुए क्रम में, बढ़ते हुए जब नंबर ऊपर जाता है उसे हम कहते हैं असेंडिंग नंबर, राइट। इसे हम कहते हैं असेंडिंग नंबर। और डिसेंडिंग नंबर क्या कहते, किसे कहते हैं, मैंने एक वीडियो भी कल बनाया था डिसेंडिंग ट्राइंगल के बारे में, तो मैं उसे भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक में डाल दूंगा, आप वो उसे भी प्ले करके देख लीजिएगा, तो आपको मालूम पड़ जाएगा किस तरह से डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म हो तो किस तरह से ट्रेड करना है। तो डिसेंडिंग ट्रायंगल, डिसेंडिंग नंबर क्या होता है दोस्तों, डिसेंडिंग नंबर होता है जो काउंट डाउन होता है, ठीक है ना, जो ऊपर से शुरू होता है, ऊपर से शुरू होता है मतलब hundred, ninety nine, ninety eight, ninety seven, हाँ, ये इस तरह से जब ऊपर से गिनती जब नीचे की तरफ आ रही होती है, मतलब ऊपर का नंबर जब नीचे, ऊपर से नंबर नीचे आ रहा होता है, तो इसे हम कहते हैं डिसेंडिंग नंबर। और जब नंबर नीचे से ऊपर जा रहा होता है तो हम कहते हैं असेंडिंग नंबर। तो ये नंबर की बात हो गई, तो ठीक इसी को अप्लाई करेंगे हम लोग ट्रायंगल पैटर्न में भी। तो सिंपल सी बात है, जब Ascending Triangle बोला जा रहा है तो मतलब क्या है कि ट्रायंगल ऊपर की तरफ बन रहा है ना, मतलब प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है तभी ये असेंडिंग बन रहा है ना, Ascending Triangle. और अगर डिसेंडिंग ट्रायंगल होता तो क्या होता दोस्तों कि ऊपर से इस तरह से हो रहा होता है ना, मतलब प्राइस ऊपर से गिरता गिरता आ रहा होता और नीचे सपोर्ट ले रहा होता, ठीक है। तो इस तरह से एक ट्रायंगल बन रहा होता जो कि ऊपरी हिस्सा जो है इस तरह स्लोप बना होता, यहाँ पर नीचे वाला हिस्सा ऊपर की तरफ जा रहा है, मतलब नीचे से जब प्राइस ऊपर रेजिस्टेंस की तरफ जाए तो इसे हम कहते हैं कि ये Ascending Triangle है। और जब ये सपोर्ट जो है, यानी कि ये प्राइस जब ऊपर से सपोर्ट की तरफ आए तो इसे हम कहते हैं डिसेंडिंग ट्रायंगल। तो आज बात हो रही है दोस्तों किसकी, आज बात हो रही है Ascending Triangle की, है ना। तो हम बात करेंगे Ascending Triangle. अब देखिए दोस्तों, Ascending Triangle जो है इसे हम लोग कई बार क्या कहते हैं, बुलिश, बुलिश पैटर्न भी कहते हैं, ठीक है ना। इसे हम लोग बुलिश पैटर्न भी कहते हैं।
ये बुलिश पैटर्न इसलिए है दोस्तों क्योंकि ये अक्सर अप ट्रेंड में बनता है। अप ट्रेंड तो आप लोगों को अच्छे से पता है कि ये फॉर्मेशन होता है हायर हाई हायर लोस, ठीक है ना। इस फॉर्मेशन में जाता है, फिर प्राइस क्या होता है ना, एक जगह पे ऐसे करके रहता है, ठीक है ना। एक जगह ऊपर जो है, जो रेजिस्टेंस है एक जोन में रहता है, मतलब एक लेवल पे रहता है, और नीचे से जो प्राइस है, मैं इसे क्लियर करके समझाता हूँ दोस्तों। अप ट्रेंड में जब प्राइस जाता है दोस्तों, कैसे जाता है, higher high higher low higher high higher low higher high higher low, इस फॉर्मेशन में जाता है ना दोस्तों। अब क्या है, प्राइस अगर एक रेंज में अगर है, मान के चलिए कि ऊपरी जो रेंज है, मैं ऐसे मार्क कर दे रहा हूँ, ऊपरी रेंज मतलब एक बार बार प्राइस जो है नीचे आ रहा है, लेकिन ऊपर ही जाके रेजिस्टेंस ले रहा है। फिर प्राइस थोड़ा सा हायर लो बनाया, फिर रेजिस्टेंस मिल गया, फिर हायर लो बनाया, फिर रेजिस्टेंस मिल गया, फिर हायर लो बनाया, फिर रेजिस्टेंस मिल गया। तो अगर आप इस लाइन पूरे जो लोअर जो है higher low higher low higher low higher low, इन सब सारे अगर स्विंग लो को अगर मैं मार्क करूं तो देखो दोस्तों ये ऊपर की तरफ जाके मिलेगा, है ना, ऊपर की तरफ जाके मिलेगा जहां पर ये कन्वर्जन होगा। तो ये एक देखिए थोड़ा सा आपको किस तरह से फॉर्म हो रहा है, इस तरह से Ascending Triangle के फॉर्मेशन में जा रहा है ना। तो जब ये Ascending Triangle जब दोस्तों बनता है ना, तो क्या होता है, चांसेस ज़्यादा हाई रहते हैं कि ट्रेंड जब आ रहा है अप ट्रेंड, तो चांसेस ज़्यादा रहते हैं कि मार्केट ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देगा और फिर ये कंटिन्यू, इसे हम लोग कंटिन्यूएशन पैटर्न भी कहते हैं दोस्तों, इसे हम लोग कंटिन्यूएशन पैटर्न भी कहते हैं, ठीक है ना। क्योंकि प्राइस जो है अप ट्रेंड में है और मार्केट ने ब्रेकआउट दिया और अगेन प्राइस अगर अप ट्रेंड में कंटिन्यू रहा तो इसे हम लोग कहते हैं कंटिन्यूएशन पैटर्न, ठीक है ना। तो ये एक तो बुलिश पैटर्न भी है प्लस एक कंटिन्यूएशन पैटर्न की जो उसी डायरेक्शन में जाता है। लेकिन जैसा कि मैं बार बार आप सब लोगों को कहता हूं कि हम लोग भले ही बुक में पढ़ें या जिन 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 से भी हम लोग बातें करते हैं तो ये लोग कंटिन्यूएशन पैटर्न कहते हैं या फिर बुलिश पैटर्न कहते हैं, सारी चीज़ें ठीक है, अपनी जगह सारी चीज़ें ठीक हैं, बट बीइंग अ ट्रेडर मैं कहता हूं कि आप लोग हमेशा वही ट्रेड करेंगे जो आपको चार्ट में दिखेगा। आपको वो ट्रेड नहीं करना है कि क्या आपको लगता है। तो अगर चार्ट में अगर ब्रेक डाउन ब्रेक डाउन देता है तो हमें क्या है, सेलिंग की तरफ जाना है। अगर चार्ट में ब्रेकआउट देता है तो हमें बाइंग की तरफ जाना है, ठीक है ना, सिंपल सी बात। क्योंकि हमें इतना पता है कि अगर हमारा जहां पर भी अगर हम इस तरफ अगर हम लोग सेल करेंगे तो हमारा ऊपर का स्टॉप लॉस होगा, मतलब अगर प्राइस कहीं अगर रिवर्स करता है तो ये हमारा स्टॉप लॉस खाएगा मार्केट और हम मार्केट से बाहर हो जाएंगे, नो प्रॉब्लम। और अगर ऊपर ब्रेकआउट देता है तो हम क्या करेंगे, बाई करेंगे यहाँ पे, फिर ऊपर का राइट करेंगे और हमारा स्टॉप लॉस होगा नीचे का, ठीक है। अब जिस डायरेक्शन में जाएगा हमें नहीं पता कि हमारा टारगेट क्या होगा, सिंपल सी बात। मार्केट में हम कितना प्रॉफिट लेंगे नोबडी नोज। हम क्या जानते हैं कि हमारी एंट्री ये है, ठीक है, हमारी एंट्री ये है, ये हमारा स्टॉप लॉस है, ये हमारा स्टॉप लॉस है। अब जो है वो डिपेंड करता है, आपने लगा तो लिया वन इस टू टू का हम रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो रखेंगे। कई लोग होते हैं कि मैं हंड्रेड पॉइंट्स कवर करूंगा, कई लोग होते हैं मैं वन फिफ्टी पॉइंट्स कवर करूंगा, वो हमारे हाथ में नहीं पता है। कई बार है प्राइस अगर आपको same higher high higher low formation में मार्केट गया तो कई बार अगर आप बने हुए हैं तो आपको एंड में, डे के एंड में कंप्लीट एक लंबा प्रॉफिट मिल जाता है। वो सब कुछ मार्केट डिसाइड करता है कि क्या देगा। बट आपके हाथ में क्या दोस्तों है, आपके हाथ में है कि सही टाइम पर एंट्री लेना और सही टाइम पर सही जगह पर स्टॉप लॉस लगाना। आपके हाथ में यही दो चीज़ है कि इन केस अगर मार्केट अगर रिवर्स कर गया, मार्केट अगर नीचे आ गया, क्योंकि आपने बाई किया हुआ है और आप क्या सोच रहे हैं, आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि market will go high, right. But in case अगर मार्केट अगर डाउन ट्रेंड में आया, कन्वर्ट हुआ, अगर इन केस आपका स्टॉप लॉस हिट हुआ, तो आपका ये सिर्फ छोटा सा लॉस, ये छोटा सा लॉस आपका लॉस होगा, ठीक है ना। ये छोटा, अगर आपने यहाँ बाई किया है तो आपका ये स्टॉप लॉस है, तो अगर मार्केट ने रिवर्स किया तो आपका ये छोटा सा स्टॉप लॉस होगा हिट, ठीक है ना, एस एल ये होगा। तो इससे क्या होगा कि आपने अपने लॉस को मिनिमाइज कर लिया, आपने अपने लॉस को दोस्तों मिनिमाइज कर लिया। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है एक ट्रेडर के लिए, एक ट्रेडर के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रॉफिट से ज़्यादा कमाने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अपने लॉस को वो मिनिमाइज करके ले कर ले। आपका लॉस अगर मिनी आप छोटा आपने अगर बुक किया, अगर आपका लॉस छोटा बुक हो रहा है बराबर और प्रॉफिट बड़ा बुक कर रहे हैं, तो आप हमेशा हमेशा आप याद रखिए इस चीज़ को कि end of the day, end of the month, end of the year आप क्या है एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर रहेंगे। बट मैक्सिमम क्या होता है, लोग अपना जो है टारगेट ऊपर का छोटा ही रखते हैं, स्टॉप लॉस जो है वो कभी भी लगाते नहीं है। और अगर मार्केट नीचे आता है तो वो सोचते नहीं इनकेस यहाँ से मार्केट ऊपर चला गया तो इस होप में वो बैठे रहते हैं। तो आपको मैं बता दूं कि शेयर मार्केट में there is no space for emotions and sentiment in the share market. Share market में आपको सिंपल सी बात बता दूं कि there is no space for emotions, मैं लिख दे रहा हूं आपको दोस्तों याद रहेगा, emotions and sentiment, sentiments in the share market. इसका क्या मतलब हो गया दोस्तों, इन द शेयर मार्केट मतलब कि शेयर मार्केट को ना ना आपका इमोशन दिखता है ना आपके सेंटिमेंट्स दिखते हैं। तो इसका मतलब शेयर मार्केट में इमोशंस और सेंटिमेंट्स की कोई जगह नहीं है। इसलिए मैं लिख दिया कि there is no space for emotions and sentiment in the in the share market. So आपको क्या करना है कि आपको इमोशनल नहीं होना है, आपको क्या फॉलो करना है, आपको अपना प्रोसेस फॉलो करना है। सिंपल सी बात, आपको अपना प्रोसेस फॉलो करना है। आपको क्या करना है, आपको डिसिप्लिन रहना है, ठीक है। आपको सिंपल सी ये चीज़ें फॉलो करनी है, डिसिप्लिन रहना है प्रोसेस और प्रोसेस को फॉलो करना है। आपको कभी भी फॉलो नहीं करना है कि हम कितना प्रॉफिट बुक करेंगे। बस आपने क्या सही जगह पे एंट्री ले लिया। अगर मार्केट ब्रेकआउट देता है ऊपर की तरह तो आप यहाँ एंट्री ले लेंगे, और अगर ब्रेकडाउन देता है तो आप यहाँ सेल कर देंगे, यहाँ बाई करेंगे, यहाँ सेल करेंगे। यहाँ का स्टॉप लॉस मैं एक बार सबको क्लियर कर देता हूँ। अगर मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया दोस्तों तो यहाँ हम क्या करेंगे, सेल करेंगे दोस्तों, ठीक है ना। यहाँ हम सेल करेंगे, चाहे हम कहें इसे शॉर्ट करेंगे, राइट, दोनों सेम है। तो यहाँ हम शॉर्ट करेंगे and this would be our stop loss, this would be our stop loss. यहां तक तो क्लियर है दोस्तों। और अगर ब्रेकआउट देता है, अगर ब्रेकआउट देता है ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है तो हम क्या करेंगे, we will buy here, we will take the entry, ठीक है। यहाँ पे हम लोग अपना एंट्री लेंगे and our stop loss would be this one, stop loss, SL मतलब स्टॉप लॉस आप समझ लीजिए, ठीक है। ये हमारा स्टॉप लॉस होगा। और कभी भी याद रखिए कि risk to reward ratio, this is very important, risk to reward ratio मैं लिख दे रहा हूं, risk to reward ratio and money management, These two points are very important, money management, ठीक है, मनी मैनेजमेंट मैं लिख दे रहा हूं दोस्तों, ठीक है। तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो का मतलब क्या हो गया कि अगर आपने एंट्री लिया है और या मतलब बाइंग साइड में हो चाहे सेलिंग साइड में, एंट्री अगर आपने लिया है तो your target should be minimum one is to two, not less than one is to two, ठीक है। अगर आपने एक रुपया लॉस के लिए अगर आपने स्टेक पे रखा हुआ है तो your target would be two rupees, ठीक है, कि अगर एक रुपया हम गंवाने के लिए तैयार हैं तो हमारा टारगेट दो रुपये होना चाहिए। ये कभी नहीं होना चाहिए कि आप एक रुपया स्टॉक पे रिस्क लगा रहे हैं और आप पचास पैसा कमाने का सोच रहे हैं, तो फिर आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर कैसे बनेंगे? इसका मतलब सिंपल सी बात बताता हूँ, अगर आपने 50 पॉइंट बैंक निफ्टी में रखा है कि अगर इनकेस मार्केट रिवर्स हुआ तो 50 पॉइंट मैं बेयर करने को तैयार हूँ लॉस, तो आपका टारगेट कितना होना चाहिए? कम से कम 100 पॉइंट। 100 पॉइंट के नीचे तो आप निकलेंगे ही नहीं, 100 पॉइंट अगर मिला तभी आप निकलेंगे, अदरवाइज आप स्टॉप लॉस दीजिए, सिंपल सी बात, ठीक है। ये आपको एक डिसिप्लिन अपना बनाना पड़ेगा, ठीक है। अगर बीच में निकल के भागते रहेंगे भागते रहेंगे तो आप कभी भी एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बन पाएंगे। ये बहुत सिंपल सी बात है, आप अपने दिमाग में बिठा के रख लीजिए। तो आपको सिंपल क्या करना है कि पॉइंट अपना रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो आपको अपना क्लियर कर रखना है कि one is to two minimum होना चाहिए। जित-, जितना ज़्यादा आप मैक्सिमम प्रॉफिट ले सकते हैं ट्रेल कर करके, वो आपके ऊपर है, आपके कैलिबर के ऊपर है, आपके पेशेंस के ऊपर है, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना मार्केट को समझते हैं और कितना देर तक आप वेट कर सकते हैं, उसके ऊपर डिपेंड करता है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है मनी मैनेजमेंट दोस्तों, ठीक है ना। मनी मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार दोस्तों ऐसा होता है कि आपने दिन में, दिन में आपने ट्रेड, पहला ट्रेड लिया, ठीक है, पहला ट्रेड लिया और आपके दस हज़ार रुपये प्रॉफिट हो गए, फॉर एग्जाम्पल दस हज़ार प्रॉफिट हो गए और आपने कितना क्वांटिटी लिया था, दो सौ क्वांटिटी में ट्रेड लिया था, ठीक है ना, दो सौ क्वांटिटी में। तो आपका मनी मैनेजमेंट और पोजीशन साइजिंग, पोजीशन साइजिंग ये सब इंपॉर्टेंट है। आपने अगर दो सौ क्वांटिटी में ट्रेड लिया था, अगर आपका दस हज़ार प्रॉफिट हो गया, तो अगला जो ट्रेड लेंगे दोस्तों आप क्या करेंगे, इस दस हज़ार का कोशिश कीजिए कि थर्टी परसेंट जो प्रॉफिट होगा बस उससे में हम ट्रेड लेंगे। थर्टी परसेंट कितना होता है दोस्तों, तीन हज़ार रुपये। मतलब अगली बार जो आप ट्रेड लेंगे आपका जो लॉस तीन हज़ार के ऊपर नहीं होना चाहिए, क्योंकि सात हज़ार तब भी बचेगा, सात हज़ार अब आपको घर लेके जाना है। अगर आप अगेन अगला ट्रेड ले लेते हैं, दोस्तों क्वांटिटी में ले ले रहे हैं, इनकेस अगर मार्केट आप, आपके अगेंस्ट चला गया तो आपने जितना कमाया सब गंवा देंगे, है ना। तो आपको उस चीज़ को भी ध्यान रखना है। सिर्फ आप technical analysis या चार्ट ट्रेडिंग समझ जाएंगे ना, और आपको अगर रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो अच्छा नहीं है, मनी मैनेजमेंट अच्छा नहीं है, तो एंड ऑफ the day आप लूजर हो जाएंगे। तो इन सब चीज़ों को आप मिला मिला के देखिएगा दोस्तों, ठीक है। तो अभी उम्मीद करता हूं दोस्तों यहाँ तक तो चीज़ें आपको समझ में आ गई कि ये कब बनता है, ये कब बनता है। जब भी बने, जब भी बने चार्ट में, मार्केट अप ट्रेंड में हो, डाउन ट्रेंड में हो, जब भी बने, आप इस चीज़ को बस नोटिस कीजिएगा कि जब भी प्राइस ऊपर की लाइन यानी कि इस रेजिस्टेंस के पास बार बार प्राइस आके हिट हो रहा है और यहाँ से सेलिंग आ रही है, इस चीज़ को बहुत गौर से समझिएगा दोस्तों। अगर यहाँ से सेलिंग आ रही है और प्राइस एक बार नीचे आता है, मतलब पुल बैक होता है, ठीक है, सेलिंग आई पुल बैक आया, लेकिन पिछले लो को ब्रेक नहीं किया, इसी लो से इसी यही लो बना के मार्केट वापस ऊपर चला गया, तो हम कह सकते हैं हायर लो बन रहा है दोस्तों। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये हायर लो बन रहा है दोस्तों, ये देखिए ये हाई जो है इस हाई से नीचे है और ये हाई जो है इस हाई से ऊपर है, तो हम लोग हायर लो कह सकते हैं, ठीक है। अगेन प्राइस जो है ऊपर से रेजिस्टेंस लिया, सेलिंग आई और प्राइस फिर आके यहीं पे यहाँ से मूव कर गया ऊपर, तो फिर हम कह सकते हैं ये हायर लो बन रहा है, ठीक है। बट आप इस चीज़ को गौर से देखिए कि हायर लो तो बन रहा है दोस्तों, है ना, बट ऊपर का जो हाई है ये तो हायर हाई नहीं बन रहा है ना, क्योंकि अप ट्रेंड में क्या है, higher high higher low higher high higher low बनता है। तो प्राइस ऐसे ऐसे जाना चाहिए था, ऐसे ऐसे जाना चाहिए था, राइट। मतलब कि हर हाई जो है पिछले हाई से ऊपर होना चाहिए था, every high should be higher than the previous high, ठीक है। बट यहां पर क्या हो रहा है कि हर हाई सेम है, बट हर लो जो है every low is higher than the previous one. गौर से देखिए, every low is higher than the previous one. तो ये अप ट्रेंड की पहचान है कि ये इस, इस लो से ये लो अगर ऊपर है, इस लो से ये लो अगर ऊपर है, तो इसका मतलब है मार्केट अप ट्रेंड में है। बट ये अप ट्रेंड में मैं कैसे मान लूं जब ये ऊपर का रेजिस्टेंस जो है वो सेम है, तो इसलिए हम इसे कहते हैं कि ये प्राइस एक रेंज में है, या कहेंगे प्राइस एक साइडवेज में है, ठीक है। हम लोग इसे कहते हैं प्राइस एक रेंज में है, या कहेंगे प्राइस एक साइडवेज में है, ठीक है, कुछ भी कह सकते हैं। बट ये देखिए जब इस तरह का फॉर्मेशन फॉर्म होता है ना कि ऊपर रेजिस्टेंस बराबर सेम प्राइस यहीं आके रिएक्ट कर रहा है, नीचे आ रहा है, और लो जो है ऊपर बन रहा है, ठीक है। तो ऐसा जब भी बने तो आप वेट कीजिए, किस चीज का वेट करेंगे, ब्रेकआउट का, ठीक है। आप इस बीच में यहां से लेके यहां तक कोई भी ट्रेड आप नहीं करेंगे, ठीक है। पैनिक बाइंग, पैनिक सेलिंग या फिर एक्साइटमेंट में आप घुस गए, फोमो ट्रेडिंग, कुछ नहीं करना है आपको। आपको बस वेट करना है कि एक ब्रेकआउट दे मार्केट, चाहे इस तरफ दे चाहे इस तरफ दे ब्रेकआउट। अगर इस तरफ ब्रेकआउट देगा तो आप यहाँ बाई कर सकते हैं, यहाँ का स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। और अगर आप थोड़े कंजर्वेटिव हैं, थोड़ा और सेफ्टी से करना चाहते हैं, तो आप वेट कीजिए कि ब्रेकआउट दिया मार्केट, उसके बाद जब यहाँ पर एक रिटेस्ट करता है प्राइस, उसके बाद यहाँ पर कोई बुलिश कैंडल बनता है, आप यहाँ बाई कर लीजिए, यहाँ का स्टॉप लॉस लगा लीजिए, फिर ऊपर तक आप राइड कीजिए। सेम है, अगर आपका नीचे ब्रेकडाउन देता है, ब्रेकडाउन देता है, नीचे फिर रिटेस्ट करता है, उसके बाद नीचे आता है यहाँ पे, तो यहाँ आप शॉर्ट कर दीजिए, यहाँ का आप स्टॉप लॉस लगा दीजिए, नीचे तक आप टारगेट लीजिए, ठीक है। दिस इज हाउ हम लोग को ट्रेड लेना होता है down sorry ascending triangle pattern के बारे में, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी, अच्छा समझ में आ रहा है। अगर आपको अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है, तो प्लीज एक लाइक तो बनता है ना दोस्तों, एक लाइक कर दीजिए वीडियो को, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस मैं बराबर डालता रहूंगा। जितनी बार मैं वीडियो डालूं आपके पास उसका नोटिफिकेशन आता रहे, इसलिए आप बेटर है कि इसका जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करके रख लें, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, आइए हम लोग चार्ट में ढूंढते हैं कि चार्ट में ये Ascending Triangle कैसे बनता है, ठीक है। तो एक बार मैं चार्ट ओपन कर लेता हूं दोस्तों। अच्छा, ये हो गया आपका चार्ट। अभी देखते हैं बैंक निफ्टी का ही चार्ट खोला हूँ, बैंक निफ्टी के चार्ट में देखता हूँ कहीं अगर कुछ बन रहा हो Ascending Triangle, ठीक है, तो उस पर हम बात करेंगे। आ, हमें जहां भी दिखेगा हम लोग मार्क करेंगे, ठीक है। अभी जिस तरफ बने। अभी तो जस्ट चार्ट खोला हूँ, देखता हूँ, आप लोग भी देखते रहिए, आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। अगर आप लोग आइडेंटिफाई कर लेंगे तो आपको खुद लगेगा चलो एक अच्छा रिवीजन हो रहा है, अच्छा प्रैक्टिस हो रहा है। दोस्तों मैं क्या करता हूँ, मैं बिल्कुल लाइव में रिकॉर्ड करता हूँ, मैं कोई एडिट करके रिकॉर्ड नहीं करता, ठीक है ना। तो मैं चाहता हूँ, वो ऐसा नहीं चाहता कि हाँ एडिट करके दिखाऊँ और आपको कुछ क्लियर ना रहे। ऐसे ही देखिए मार्केट में आइडेंटिफाई करना पड़ता है, ठीक है। जब मार्केट में लाइव चार्ट बनता है तो ऐसे ही हम लोग को देखना पड़ता है कि अभी क्या बन रहा है, नहीं बन रहा है, ठीक है। तो अभी ऐसे ही सोचिए मार्केट मूव कर रहा है, आपको देखना है, देखना है कि कहाँ पर क्या बन रहा है, ठीक है। तो अगर कहीं दिख जाता है कि हाँ Ascending Triangle बन रहा है तो मैं तुरंत मार्क कर दूंगा, मैं तुरंत मार्क कर दूंगा दोस्तों, ठीक है। आइए देखते हैं, कहीं बन रहा हो तो देखते हैं। उम्मीद करता हूं कि दोस्तों कॉन्सेप्ट तो आपका क्लियर हो गया होगा ना कि Ascending Triangle किस तरह से बनता है, कि ऊपर का जो रेजिस्टेंस है दोस्तों, ऊपर का जो रेजिस्टेंस है वो एक ही जगह इंटैक्ट है, बट नीचे से जो प्राइस है वो ऊपर रेजिस्टेंस की तरफ जा रहा है, मतलब जो कन्वर्जन जो हो रहा है ऊपर की तरफ जाके हो रहा है। इसका मतलब क्या है, प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, है ना, प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है और एक Ascending Triangle का फॉर्मेशन हो रहा है। तो जब Ascending Triangle बन रहा होगा तो हम बस ब्रेकआउट का वेट करेंगे, जिस तरफ ब्रेकआउट होगा उस तरफ का हम लोग ट्रेड ले लेंगे, ठीक है। बहुत सिंपल है ये, है ना। देखते हैं दोस्तों Ascending Triangle कहीं ना कहीं मिल ही जाएगा, ठीक है। आ, आप लोग बने रहिए, मैं दिखाता हूँ आपको। और मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डिसेंडिंग ट्रायंगल का भी मैं लिंक डाल दूंगा, उसे भी आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। तो कम से कम क्या है आपके कॉन्सेप्ट सारे क्लियर रहेंगे, क्योंकि मैं सारे जो video's बनाता हूँ ना दोस्तों वो मैं प्राइस पॉइंट ऑफ व्यू से बनाता हूँ, क्योंकि ये जो ट्रायंगल पैटर्न ये सब जो चीज़ें हैं ना, अगर आपके दिमाग से निकल भी जाए, अगर आप प्राइस समझ जाएंगे ना, प्राइस का बिहेवियर समझ जाएंगे, मूवमेंट समझ जाएंगे, तो फिर आपको कभी भी दिक्कत नहीं होगी ट्रायंगल वैंगल अगर भूल भी गए तो। तो प्राइस बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको बस प्राइस का नॉलेज होना चाहिए कि डाउन ट्रेंड में प्राइस कैसे मूव करता है, अप ट्रेंड में प्राइस कैसे मूव करता है, ये सारी चीज़ें अगर आप जान जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अभी हाँ, यहाँ देखिए लगभग इस जगह पे मैंने आपको बताया था जिस तरफ भी ब्रेकआउट हो या ब्रेकडाउन हो हमें वो करना है, ठीक है। अभी मैं देखता हूँ, ये देखिए दोस्तों, ये प्राइस जो है लगभग ऊपर एक ही जगह पे ये कर रहा है, हिट कर रहा है, बट यहाँ पर प्राइस जो है आप देखिए नीचे से इस तरफ हिट कर रहा था, ठीक है। मैं एक ऐसे ही दिखा रहा हूँ, और भी अभी अच्छा पैटर्न दिखेगा, यहाँ दिख नहीं रहा वैसे, और भी आगे दिखेगा। बट मैंने क्या बताया था, ऊपर ब्रेकआउट करे तो ऊपर का लेना है, नीचे का ब्रेकआउट करे तो नीचे का लेना है। अभी देखिए प्राइस जो है नीचे से यहाँ सपोर्ट ले रहा है बार बार, लेकिन नीचे से देखिए प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है दोस्तों, है ना। प्राइस जो है नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, हायर हाई बनाया, हायर लो बनाया, ठीक है। बट ये जो हाई है उसी हाई पे आके सपोर्ट ले, रेजिस्टेंस ले रहा है। फिर इस हाई ने पिछले हाई से ऊपर हाई बनाया, फिर प्राइस लगभग यहीं कहीं गया, सेम रेजिस्टेंस यहाँ से रेजिस्टेंस मिल रहा है। अब ये ब्रेकआउट दे दिया, तो जब ब्रेकआउट दे दे तो हमें यहाँ पे सेल कर देना है, यहाँ का हमारा स्टॉप लॉस होगा, ठीक है। अब मार्केट देखिए नीचे आ गया, ठीक है। अब ये नीचे ब्रेकआउट दे तो भी हम ट्रेड लेंगे, अगर ऊपर ब्रेकआउट देता तो हम यहाँ बाई करते, this would be our stop loss, यहाँ हमारी एंट्री होती।
And our target should be minimum one is to two, ठीक है। वन इज टू टू के नीचे हम टारगेट तो बुक ही नहीं करेंगे, सिंपल, ठीक है। तो इस तरह से हमें ट्रेड लेना है दोस्तों, ठीक है। और भी देखते हैं, और भी कहीं दिख जाए हमें, आइए, ठीक है, और देखते हैं दोस्तों कहीं दिख जाए हमें। देखता हूँ दोस्तों, मैं चार्ट में देख रहा हूँ कहीं और दिख जाए तो चीज़ें और अच्छी समझ में आएंगी हमें। और दोस्तों आपको अगर कुछ भी और रिक्वायरमेंट है दोस्तों, ठीक है, कि आपको किसी चीज़ के ऊपर अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप उसे ज़रूर उसे ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, या फिर कुछ भी मुझे आ, अपने पढ़ाने के स्टाइल में या बिहेवियर में कुछ अगर परिवर्तन करना है, आपको लग रहा है कि मैं जल्दी बोल रहा हूँ या कुछ भी हो, जो भी आपके फीडबैक हो आप कमेंट में ज़रूर दीजिए, ठीक है, क्योंकि आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल हैं। क्योंकि मैं सिर्फ एक तरफा पढ़ाया जाऊँ, समझाया जाऊँ और ना समझ में आए आपको तो फिर मेरा पढ़ाना बेकार है। मैं चाहूँगा कि आपको चीज़ें समझ में आनी चाहिए, आपको चीज़ें अच्छी लगनी चाहिए। अगर आपको चीज़ें अच्छी लग रही हैं, समझ में आ रही हैं, तब तो ठीक है, मेरा पढ़ाना साकार है। और अगर मैं पढ़ा रहा हूँ, समझा रहा हूँ और चीज़ें अगर मैं आपको समझा नहीं पा रहा हूँ या फिर आपको समझ में नहीं आ रहा है, तब तो फिर मेरा पढ़ाना व्यर्थ है ना दोस्तों। तो काम वही करो जिसमें कुछ रिजल्ट आए, आपको अगर अच्छा लगे, समझ में आए, तभी तो फिर क्या है, मज़ा भी आएगा ना। दो बोथ साइड होना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए एंगेजमेंट बहुत ज़रूरी है। आप अगर रिप्लाई करेंगे हूँ हाँ, जैसे होता है ना, हम लोग किसी से बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं यार कम से कम हूँ हाँ करो। अगर हूँ हाँ नहीं करोगे तो हम समझेंगे कैसे कि आप सुन रहे हो नहीं सुन रहे हो, राइट। तो यहाँ तो मैं तो सिर्फ वीडियो बना रहा हूँ, आपको सामने देख नहीं पा रहा, तो आपके कमेंट्स, आपके लाइक्स जो हैं वो मुझसे बातें करती रहती हैं। तो आप कमेंट देंगे तो मुझे समझ में आ जाएगा कि हाँ आप सुन रहे हैं, आप उस तरफ हैं। आप अगर लाइक करेंगे तो मैं समझ पाऊंगा कि आप उस तरफ हैं। तो वो करते रहिए, रिप्लाई करते रहिए। तो क्या है कि थोड़ा एक बोथ वे कम्युनिकेशन होगा तो अच्छा लगेगा, मज़ा भी आएगा और चीज़ें भी सीखते रहेंगे इसी बहाने हम लोग, है ना। आ, हाँ ये देखिए दोस्तों, अभी ये प्राइस जो है अभी दिखाता हूँ आपको। जब से मैं देख रहा हूँ चार्ट में डिसेंडिंग ट्रायंगल तो मुझे बहुत दिख गया, बहुत जगह दिखा। Ascending Triangle जो है अभी, हाँ ये आ गया, ये ये भी डिसेंडिंग ट्रायंगल आ गया। रुकिए, मैं ये भी डिसेंडिंग ट्रायंगल है, Ascending Triangle का मैं देख लेता हूँ एक बार, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से मार्केट डाउन ट्रेंड में है ना, तो डाउन ट्रेंड में अक्सर क्या होता है, डिसेंडिंग ट्रायंगल बनता है, और अप ट्रेंड जब रहता है मार्केट तब बनता है Ascending Triangle. तो इसीलिए क्या है कि अभी ये पिछले कुछ दिनों से डिसेंडिंग ट्रायंगल बन रहा है क्योंकि डाउन ट्रेंड में है मार्केट, है ना। तो जैसे ही ये अप ट्रेंड वाला एरिया आएगा ना, अपने आप ही दिख जाएगा दोस्तों।
हाँ, इसे भी आप समझ सकते हैं, देखिए इसे भी आप समझ सकते हैं। यहाँ पे मैं मार्क कर देता हूँ। ये देखिए प्राइस जो है ऑलमोस्ट एक ही जगह पर ऊपर रेजिस्टेंस ले रहा है, राइट। यहाँ पे अगर आप देखें तो प्राइस इसी जगह पे बार बार ले रहा है रेजिस्टेंस, ठीक है। और यहाँ से देखिए प्राइस, इस जगह से आप गौर से देखिए तो प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है। अभी मैं इसमें समझाता हूँ दोस्तों। देखिए प्राइस ने हायर हाई बनाया, हायर लो बनाया, ठीक है, हायर हाई बनाया, हायर लो बनाया, higher high, higher low, higher high, higher low, ठीक है, यहाँ तक ठीक है। लेकिन आप देखिए बार बार इस हाई को, इस हाई ने तोड़ा नहीं, इसी हाई के जगह पे यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, फिर प्राइस नीचे आ गया, अगेन प्राइस ऊपर गया, यहीं से रेजिस्टेंस लिया, प्राइस नीचे आ गया। तो जब प्राइस इस रेंज में रहे, एक रेंज में रहे, और ये जब प्राइस ना नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ रहा हो, ऊपर की तरफ बढ़ रहा हो, इधर रेजिस्टेंस की तरफ अगर बढ़ रहा हो, रेजिस्टेंस की तरफ जब प्राइस बढ़ रहा हो, उसके बाद चाहे दोस्तों ब्रेकआउट हो चाहे ब्रेकडाउन, हमें उस तरफ का ट्रेड लेना है, मैंने आपको पहले बताया। तो ब्रेकडाउन हुआ, हम यहाँ करेंगे सेल, सिंपल सी बात, और हमारा स्टॉप लॉस होगा ये, ठीक है। अब क्या है, अगर कई बार स्टॉप लॉस अगर आपको बड़े दिखते हैं तो आप अपना क्वांटिटी साइज जो है दोस्तों वो आप छोटा कर लीजिए, ठीक है। क्वांटिटी साइज आप छोटा कर लीजिए, जहां पर आपको रिस्क लगे कि मैं 200 क्वांटिटी में ट्रेड ले रहा हूं तो मेरा स्टॉप लॉस बहुत बड़ा हो जा रहा है, तो आप वहां एक काम कीजिए ना, 100 क्वांटिटी में ट्रेड लीजिए, नहीं हो तो आप 50 क्वांटिटी में कीजिए। बट आप देखिए 50 क्वांटिटी या 100 क्वांटिटी में अगर आप ट्रेड करते हैं तब भी देखिए मार्केट कितना अच्छा आपको मूव दिया नीचे तक, है ना। तो इसलिए क्या होगा ना कि छोटे क्वांटिटी में रहेगा तो आपको रिस्क नहीं लगेगा, आपको डर नहीं लगेगा। अगर आप 200 या 500 1000 क्वांटिटी में करेंगे तो जैसे ही प्राइस ये ऊपर की तरफ जाएगा ना यहाँ तक, तो आपकी दिल की धड़कनें बढ़ जाएंगी। और स्टॉप लॉस भले इतना ऊपर है वहां तक नहीं पहुंचा, लेकिन यहाँ तक जाती है तो आप इतना डर जाएंगे क्योंकि आपके लॉस जो है वो ज़्यादा दिखा रहा होगा आपके सिस्टम में। जैसे ही ज़्यादा दिखाएगा आपके पीएनएल में लॉस, आप डर के मारे काट देंगे, आप बने नहीं रह पाएंगे। तो साइकोलॉजी इफेक्ट हो जाता है। इसलिए कहते हैं ना trading is all about psychology दोस्तों, trading is all about psychology, ठीक है। अगर आपकी साइकोलॉजी अगर अच्छी है दोस्तों तभी आप ट्रेडिंग कर पाएंगे। अगर आपकी साइकोलॉजी, साइकोलॉजी अगर अच्छी नहीं है ना दोस्तों तो आप ट्रेडिंग नहीं कर पाएंगे, ठीक है। मैं लिख दे रहा हूं, आप याद रख, रखिएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो शेयर कीजिए और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, ठीक है। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं एक हम लोग नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिए।